हेलो एवरिवान, वेलकम टो मतर क्लास एस यूटुब चाइनल, तोड़े वी विल लार्न, मैस, क्लास 7 एंसर्टी बुक, तो उसमें से हम, क्लोजर अंडर मल्टिप्लिकेशन सिखने वाले हैं, तो क्लोजर अंडर मल्टिप्लिकेशन, अब्ज़र दो फॉलिंग टेबल मतलब यहाँ पे हमने प्रोड़क्ट ए मल्टिप्लाइ बी मान लिया, ए मल्टिप्लाइ बी तो इसका आंसर क्याएगा, अल इंटेशन, ए ए एन बी, और मल्टिप्लिकेशन में एक रूल होता है, मानस मानस मल्टिप्लिकेशन में प्लस होता है, मानस मल्टिप्लाइ मानस इस इक्वल टू, आंसर प्लस में आता है, मानस वन मल्टिप्लाइ मानस फायू इस इक्वल टू, ए दोनों आंसर क्या आएगा, प्लस फायू, फिर दो एक minus integer है और दूसरा plus integer है तो इसका answer minus में minus में जाता है minus 2 multiply minus 5 is equal to इसका answer आएगा minus 10 minus 30 multiply 12 is equal to dash dash तो देखो minus है और यहाँ पे 12 प्लस है तो 12 x 0, 0, 12, 3, 0, 36, यहाप एंसर के आएगा, minus 360, तो product is an integer, next example, minus 15 multiply minus 23, 23, minus minus plus होता है, तो 15 multiply 3 is equal to 45, 45 का 5 and 4 carry over, 15 to the 30, 30 plus 4, 34, 15 भी minus है और 23 भी minus है, तो multiplication में minus multiply minus answer आता है 4, प्लस तो answer इसका आगया, plus 345, product is an integer, minus 14 multiply minus 13 is equal to, 14, 3 is a 42, 2, 4 carry over, 14, 1 is a 14, 14, 1 is a 14, plus 4, 18, minus minus plus, minus 14 multiply minus 13 is equal to, 182, product is an integer, plus 12 multiply minus 12 multiply minus 13 is equal to, इसका आएगा, minus 360, product is an integer, is equal to, इसका आएगा, minus 360, product is an integer, not an integer, no, this gives us an idea, that the product of two integers, is again an integer, तो यहापे हमें क्या idea मिलते है, तो कौन से भी दो प्रोड़क्त ने हमें multiplication किया, तो हमें क्या मिलता है, एक अनादर integer मिलता है, अगें अन गिव इंटेजर, तो हमें अगें अन इंटेजर ही मिलता है, तो इसको क्या बोला जाता है, क्लोजर, अंडर, अधिशन, थैंक यू वाचिंग, प्लीज, सब्सक्राब, लाइक और शेर मैं यूट्यूब चैनल,